तस्विरे आपको महाराज की नागपुर से दिखाते हैं मुक्रिमंत्री बजुलाल शर्मा क्या कुछ क्या रहें जरा सुनिए पक्षराजी ब्याज जी का जो समर्पण भाव रहा है वो आप सभी जानते हैं श्री राजेज जी बागडी साहब गिर्दारी जी मंत्री साहब नसान जी गांजी जाप महेश गोयल जी बिक्रम जी सर्मा साहब दया संकर जी तिवाडी पूर महापौर और इस कारिक्रम में आई सभी मेरे पूजायोग बुजर्गो नौजवान दोस्तो और इतनी बड़ी संक्या में आई मेरी माता भेनो सबसे पहले तो मैं आप सभी इतनी संक्या में सभी आए हैं मैं आप सभी का अवनंदर करता हूँ बंदर करता हूँ आप सभी को मैं नमन करता हूँ नागपुर की इस महान और एत्यासिक धरती को भी मैं नमन करता हूँ जहां से एक राज्टियता का एक दीपक जला एक बीजार उपन हुआ और मैं आज कह सकता हूँ कि आने वारे समय में वो दीपक दुनिया को रहा दिखाने का काम करेगा ये भी मैं आपको विश्वाश दिलाता हूँ हम सबको गर्ब होता है क्योंकि हमारी सबसे बड़ा राश्टिय सेम सिवसंग का मुख्याले यह इस्चित है यहां से वो प्रवा भैती है जो दुनिया को दिखाने का काम करती है दुनिया को राश्टा दिखाती है आज नहीं कल निश्यत रूप से मैं कह सकता हूँ दुनिया इस राश्टिय पर चलेगी जो एक नाकपुर से एक प्रवा भाई है मुझे खुशी है यहां यहां इस्टित गड़े स्टेगडी मंदिर में हाल के बरसों में हुए नम निर्माण में राजिस्तान के बंसी पाड़पुर का पत्थर भी लगा है और यह जिक्र में आपसे इसलिए करना चाहता हूँ के उसी से राम मंदर का निर्माण भी हो रहा है मेरे प्यारे भाईयों यह पत्थर राम मंदर निर्माण के उप्योग में मिलाया जा रहा है और यह पवित्र बंदन ऐसा है यह अविद्या के राम मंदर नागपुर के गड़ेश जी मंदर को जोडने का काम भी करता है मैं इस पवित्रिस्तान का भी अबनन करता हूं मैं राजिस्तानी भाई बेन जो इदर बिदर्ब छेत्र में नागपुर छेत्र में रहते हैं मुझे पता है मैं अभी जलगाओं में था आज जलगाओं में जब मैंने देखा मागी समाज ने मुझे दन्नबाज भी दिया और उन्होंने कहा कि पहली बार सभी समाजों ने मिलकर के जो राजिस्थानी समाज थे उन्होंने मिलकर कि आज राजिस्थान नीच सकल समाज का आज इस्थापना भी किया और उसका इस्थापना का अज उद्गाटन भी उन्होंने करवाया और मेरे को एक साल पहले नमंत्रण भी दिया कि यह हम 17 नवंबर को हर साल मनाने का काम भी करेंगे मैं हमेशा कहता हूँ देश के हर कौने में जाने का मुझे मौका मिला है पहले महमंत्री के रूप में जाता था लगवा पूरे देश के हर प्रदेश में मेरे को जाने का मौका मिला अभ मुक्मंत्री के रूप में मुझे जाने का मौका मिल जहा भी राजिस्थानी भाई मिलते हैं मुझे बहुत बड़ी खुशी होती है और खुशी मुझे इस बात की होती है कि अभी अभी प्रोज साब ने कहा था और ये बास सच है कि हम आकर के जहां आये हैं हमारी जनम भूमी से जो उपने करम भूमी बनाई है उस करम भूमी में हम मा के रहने वाले लोगों के साथ मा की समाज के साथ हमने सिर्व ब्यापार का धंदा नहीं रखा हमने सामाज एक सरोकार में भी हमने उनका सहयोग करते हुए हमने सामाजिक सरोकार के कारवी किया है अभी जब मैं जलगाओं से निकला तो मेरे को यहां आने क्योंकि लेट हो रहा था यहां आने की जल्दी थी लेकिन उन्होंने का कि नहीं गौसाला चलना है मेरे राजिस्थानी समाज के बापना भाई हैं उन्होंने गौसाला खोल रखी है और मैंने उस गौसाला को देखा तो चार हजार गाएं जलगाओं हो मैं चार हजार गाओं की गौसाला उन्होंने खोली है खुशी मुझे इस वात की होती है कि जाजा हमारे प्रवासी राजिस्थानी गए हैं उन्हें अपनी महनस से अपने कर्म से अपने भ्यवार से सभी जगे जो इस थान बनाया है उसके लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत दन्वाद देना चाहता हूं क्योंकि मन में यह लगता ही नहीं क्योंकि आपके सामाच एक सरोकार के काम इस तरह के हैं अभी राजेजी जिकर कर रहे थे क्या सेक्षिर संस्ता है हो मंदिर हो या गरीब लड़कियों की साथी हो क्योंकि जब मैं तेलंगाना के अंदर गया तो मेरे गोनों ने बताया कि जितनी संसान है किसी न किसी राजिस्तानी भाई ने उनको गोद ले रखा है और उनका भी जिल अद्दार करने का काम कर रहे हैं इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि कभी-कभी मेरे से पूछते हैं कि राजिस्तानी भाई हर जगे है मेरे गोडिसा गया मैं उडिसा के दूर दराज में लगाया तो वहां भी जब में मेरी सबा थी और मैं हेलिकॉप्टर से उतर गर के उस सबा में जा रहा था तो मेरे राजिस्तानी प्रवाशी वाई वहां बहुत बड़ी संक्या में मिल कहावत क्योंकि पूस समय जब यह आये थे जो 1500-200-300 साल पहले रैल गाड़ी भी नहीं थी, कोई साधन भी नहीं था, कर लेकिन मारबाडी की बारे में कहावत है, जानी पहुँचे रैल गाड़ी मां पहुँचे बयास गाड़ी और जानी पहुँचे बेल गाड़ी माँ पहुंचे मारबाड़ी इसलिए मैं कहा जा मैंने देश के बारे में बताया लेकिन मुझे कई कंट्रियों में जाने का भी मौका मिला अभी राजिंग राजिस्थान हैं तो मैं कई कंट्रियों में गया तो सबसे पहले ये अरपोर्ट बर मेरे प्रवाशी भाईयों की लैन देखी और वो स्वागत में सभी निकल करके आए वो माँ भी अपने वो सामाजिक स्वाहर और समाज के जो काम है वो देश में ही नहीं जहां भी जिस कंट्रिय में हैं माँ भी उसमें वो जुटे हुए है माँ भी उन कामों को वो कर रहे हैं मुझे इस बात की खुशी होती है कि वो राजिस्थान की मिट्टी की जो खुश्पू है वो आप सभी जगे फैलाने का काम मेरे प्रवाशी भाई कर रहे हैं महाराश्ट और राजिस्थान में तो पुराना संबंद है क्योंकि महाराश्ट के अंदर सर्त्रपदी सिवाजी हैं तो राजिस्थान के अंदर महाराणा प्रताप है जोनों ने समाज के लिए अपने आपको समर्पित करते हुए उन्होंने जिस तरह का लोगा लिया और इतिहास में जब शत्रपदी सिवाजी और महाराणा प्रताप का नाम लेते हैं और उनकी गप्डगाता सुनते हैं तो रोम रोम खड़ा हो जाता है ये मेरे राजिस्थानी और महाराश्ट की प्रताप है और आपने क्योंकि राजिस्तान सक्ति और भक्ति की धर्टी है महाराणा प्रताप की धर्टी है महाराजा सूरजमल की धर्टी है त्याग की मूर्ती पन्ना धाय की धर्ती है भक्ती की मूर्ती मीरावाई की धर्ती है और अपने आपको पर्यावराण के लिए और खेजडी की पेड़ों को समर पेत होने वाली मा अमरता देवी की धर्ती है मुझे पता है ये खुस्टबू पूरे देश में फ्हलाने का काम आप कर रहे है और मुझे ये भी पता है कि आप राश्टिय भावना से उत्परोथ हो करके देश के एससी प्रदान मंत्री नेरेंद्र मोजी जी कहते है कि ब्रकास भी और ब्रासत भी हम हमारी उस ब्रासत को ध्यान में रखते हुए क्योंकि हजारों सालों की गुलामी के बाद हमारे पूर्वजों ने वो गुलामी के समय कैसा काटा होगा हजारों सालों की वो गुलामी कभी हून आये कभी कुसान आये कभी इसलाम आया तो कभी अंग्रेज आये लेकिन जिस तर से लुआ लिया और और हमने इस देश को अक्रांताओं से हमारे बुजुर्गों ने लड़ा ये लड़ी मैं कह सकता हूं मिरे भाई और बेनों जो हजारों साल है तक उन्होंने वो लड़ाई ये लड़ी वो समय हमारा आ गया है जो स्वामी बिवे का नंजी ने कहा था 1893 में में कि 21 मी सदी भारत की होगी आप परवरतन देख रहे हैं उस नरेंदर से इस नरेंदर का परवरतन आप समी ने देखा है तो किस तरह से परवरतन हुआ है और यह परवरतन ऐसे नहीं हुआ है अभी हमारे 25 में 100 साल पूरे होने वाले हैं मित्रों में कहना चाहता हूँ अगर आप पीछे की तरफ जाओगे विचार करोगे हैं तो हमारी कितनी पीडिया फुक गई कितने लोगों ने अपना त्याग परिस्चरम ब्लदान किया कितने लोगों के लिए आजादी के लिए आजादी के बाद इसे देश की इती को रखने के लिए देश की संस्कृति को रखने के लिए अपने आपको आहूत कर दिया अपने आपको समर्पित कर दिया यह मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि आज वो समय है ओ समय के अंदर हम सभी की भूम का क्या होगी यह हमें तैक करना होगा क्योंकि जब आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो जितने लोग आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे उससे कई गुना तमासा भी देख रहे थे वो तमासा इसलिए देख रहे थे उनको ग्यान नहीं था उनको भन नहीं था, उनको उनके परवार से, कहीं उनको फुर्षत नहीं थी, सिर्फ कमाने से फुर्षत नहीं थी, मैं आप से हेक ही कहना चाहता हूं मेरे भाई और वेनो, देश की सुस्य परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी कहते हैं, यही समय है, सही समय है, यही समय है, सही स में हैं और हमारा देश 2014 के बाद चिस तरह से आपने देखा होगा मैं आउस से पूझना चाहता हूँ 2014 के बाद देश में कितना बड़ा परवर्तन हुआ है हुआ या नहीं हुआ ये आप ही बताएं 2014 के बाद कितना देश के अंदर परवर्तन हुआ है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ मेरे भाईयों बेनो 2014 के बाद या गरीब कर लैंड की ओजना हो या देश का विकास हो या अतनकबाद नक्सलबाद का खात्मा हो या दुनिया में बढ़ता हुआ भारत का गौरव हो ये आप सब ने हमने देखा है 2014 से पहले देखना चाहते हैं तो हमारे मुझरुक मेरे सामने बैठे हैं 2014 की पहले की इस्शितिए आप ने देखिये और मैं ये ही कहना चाहता हूँ कि हमें परिश्रम की पराकाष्टा करनी हो गई हम सब को एक-एक को जागना होगा एक-एक को अपने काम में लगना होगा बहुत कुछ दिया है देश को दिशा देने का काम किया है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि हम समको जावी हमारा विदर्व के अंदर हमारा नागपूर के अंदर कहीं भी कोई भी हमारा भाई है मिलने वाला है और मैं जानता हूँ राजिस्तानी भाई भेनों को क्योंकि इनका जुडाव कितना बड़ा होता है इनका जुडाव चाहे कोई भी काम करते हैं लेकिन इनका सामाजिक सरोकार का दायरा बहुत बड़ा होता है वो इतना बड़ा होता है कि उनके मोबाइल में फोन नमंबर होते हैं आप उन सब और जगाना होगा उन सब को SMS भी करना होगा फोन भी करना होगा क्योंकि आपने देखा है तो देश में राजनीत्य पर्त बदला है है कि आज़ादी के बाद आज जिस तरह की दसा और थिसा बदली थी क्योंकि हमारे भी तो उस आजादी में बहुत बड़ा योगदान था हमारे डाक्टर शामा प्रसाद मुकर्ची भी तो उद्योग मंत्री थे आज अगर किसी पार्षित को कहते हैं कि तुम इस्तिवादे के यह कर दो कोई भी नहीं करता है लेकिन उन्होंने उस समय कैविनेट मंत्री से त्याग पत्र दे करके और उन्होंने एक ऐसे संग्टन का निर्माण किया जो देश की दसार बदलने का काम करें क्योंकि कि आज जादी के बाद देश की ददा बदली हुई थी उसे ठीक कर दे से लिए और जब हमें खुशी होत है कि अब हमारा दस बंद्र 20 लोग राष्टबादी लोगों का जो संग्टन था वो दीरे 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 अपनी मेनत और परिश्रम से आज देश नहीं दुनिया का सबसे बड़ा राजनेतिक दल है तो भाड़ती तक भाड़ती है कि सारी बात में आप से इसलिए कहना चाहता हो कि पर्द्रस बदला है राजनीती मिलो क्या क्या करते वो आपने देखा है लेकिन 2004 के बाद देश की स्विप्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने राजनेतिक पार्टियों को और राजनेताओं को बदलने के लिए मजबूर कर दिया है मजबूर कर दिया इसलिए मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि हम समय के साथ चलें समय के साथ चलते हुए अपना परिश्रम करें और हम जिस तरह से 2014 के बाद इस्थिती बदलियें आगे भी बहुत बड़े परवर्तन होने बाले हैं आपने ये तो देखा ही होगा कि 2014 के बाद जो हम जिनको 20 साल 30 साल 40 साल से जिन विश्रम को लेकर के चलते थे और हम यही कहते कि अगर हम सरकार में आएंगे तो ये काम करेंगे और आपने देख लिया वो काम भी हमने करके देखा है हमारी केंदर की सरकार ने करके देखा आपने देखा है अभी प्रोज जी कह रहे थे मैं कह रहा था कि आज मेरे को 11 महीने हमारी सरकार को बने हुए हुए है राजिस्थान के अपने मैं धन्वा देना चाहता हूँ आप लोगों को कि आपने राजिस्थान में एत्यासिक भूमत के साथ 11 में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनाई थे हमने दिन संकल्पों के साथ हम गए थे आज हमको 11 में हुए है हमने 5 साल के लिए बात कही थी लेकिन मैं आप से कहना चाहता हूँ कि 11 मेने में लगबग 50 परसेंट के लगबग हमारे संकल्पत्रों को पूरा करने का साथ है और अभी 9-10-11 दिसम्मर को राजिंग राजिस्थान है उसमें भी मैं आप को आमंत रित करना चाहता हूँ कि आप आईए राजिस्थान के अंदर राजिंग राजिस्थान में अपना राजिस्थान कराईए आप हों आपके कोई ऐसे मिलने वाले हों क्योंकि मुझे पता है आप दो बार जाते हैं साल लेकिन मैं चाहता हूँ आप भीने में दो बार आए इसलिए मैं राजिस्थान में आईए अपना उद्योग भी लगाईए अपने मित्र को भी लगवाईए और महिने में दो बार कम से कम आईए मेरे को कहा है कि रेलवें को चिंता मत करिये उसकी ट्रेन की चिंता मत करिये और मैं इसलिए कहना जाता हूं कि आप दो बार कम जाते हैं कि साथ ही होती है नई भू आती है तो उससे लिकर के जाते है या बालग या वायल का हो दिये तो उसका मुंदन कराने के लिए हम चाहते हैं कि आप मेने में दो बार आएं दो बार आने से आपका कारोबार भी मा प्रारम हो जाएगा और ये सही बात है कि आप आओगे तो निश्चत रूप से राजिस्तान में खुशे हाल ही आएगे हमने बाइदा किया है कि आने वाले समय में हम एक साल में राजिस्तान में एक लाग सरकारी नोगरी देंगे पांस साल में चार लाख नोग्रिया देंगे और अभी अभी आप ने देखा होगा लगबग तीस हजार नियुक्ति पत्र हमने दे दिये अगले मेने और हम देंगे हमने एक साथ हमारी कैविनेट में 90 जार वेकिंशी निकालने का काम भी हमने किया हमने कहा हैं हुआ हैं कि सबसे पहले हमने राजिस्तान में क्योंकि पानी की कमी आप सभी जानते हैं हमने नहीं जानती हिं और वर देश्य की ऐससे ब्रदान मंत्री नरियंद्रस जी के नित्रत में निश्यतरूप से हम सबदि Gesicht बंद उसको भी हम जल्दी से जल्दी निजात देराने वाले हैं, राजिस्तान में बिजली के लिए हमने कहा, कि दो लाग चोबी से जार करोड रुपे के हमारे MOU हो गए, काम भी प्रारम हो गया, और यह राजिंग राजिस्तान हमारा है, और क्योंकि आप ने देखा एक राजिस् हो, परेटन के छेत्र में भी हमारा बहुत बड़ा काम है, जाए हमारे उद्यपूर की जीले हो, हमारा राजिस्तान, परेटन की दिरस्टी से कहें, तो पहले नम्मर का है, आपका भी मन करता है, कि राजिस्तान में हम घूमने के लिए अपने छेत्र में जाएं और चार दि कि अका लिए राजिंग राजीस्थान में हम आपकी इंतजार कर रहे हैं अंत्में नहीं चारा मिरे भाई और भेनों कि हमारे यह इसमें लाग्पुर्ण नगरी के सब्छाल और यह आ camera के क्योंकि सभी देगे इसमें हमारे प्रवाशी भाई रहते हैं जा भी आपको अलगता है मां सभी को आप फोन भी करेंगे अगर जाना हो सके तो दो देने आपके पास आप जा सकते हैं उनसे बातचीत करके आ सकते हैं क्योंकि इस देश को आगे बढ़ाने के लिए देख करते हैं। आपने देखा होगा लोक्साबा के चुनाम में आरक्षण की बात कहीं ना इन्हों अ ん रहे लोक्साबाबाद कोई आया गया कि सेदी क्या यह तो चुनाव आते हैं तो कोई इसने किया कामरेट ब्रस्ताचार की जन्नी उसने पृस्ताचार जिस तरह से किया है इसलिए मैं कहना चाता हूं देश के यह सब्सक्यान मंत्री नरेंद्र-मोदी के नेतुरत पीसे में राजिस्तान से चल करके मैं आप सभी भाई बेनों के पास मैं इसलिए आया हूं कि आप सभी लोग इस भूम काम हैं क्योंकि आप हमेशा राश्टियता की भावना अपनी संस्कृति अपनी विचार को ले करके चलने वाले हैं मैं यही कहना चाहता हूं कि आप महराश्ट की मजबूती के लिए जनम भूमी की मजबूती के लिए करम भूमी की मजबूती के लिए आप भारती जनता पार्टी के और महायूती के जो हमारे प्रत्यासिय हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बोड़ दे कर उनको जिता हैं य हैं यह जलगाओं में भी कहना चाहता हूं कि कहीं भी जाता हूं तो मेरेसे को लोग कहते हैं कि साफ कई ना कहीं हमारा मिलने का कारिक्रम कैसे होगा मैं यहां की सरकार को आने दीजिए मैं पत्र लिखूंगा नागपुर में कोई ऐसा इस्थान मिलेगा जिसमें आप भवन आराम से भवन बन जाए और राजिस्तानी प्रबाशी भाई हमारे मां ठीव प्रकार से क्योंकि तीन चार प्रूप से लोग भी हमसे जुड़ते हैं और हमारे मन में हैं हमारे भाव में हैं हमारी आत्मा में हैं कि हम सामाजी कारों से जुड़ करके रहें मैं इतना ही कहना चाहता हूं पुने आप सभी को मंच पर ब्राजमान में मानिये अमारे प्रोज साहब मानिये गोयल साहब मा पारी जी, सभी का मैं बहुत बहुत हमारी हूँ, आप सभी को बहुत बहुत धन्वाद देते हुए मेरी बाणी को बलास देता हूँ, बहुत भथ धन्वाद, जय हिन, जय वारत, जय राजिस्थान, जय भारत.